नमस्कार दोस्तों, this is sonu ahlawat। तो ये हमारा महीने का सबसे पॉपुलर वीडियो जो कि हम एवरी मंथ वीक के लास्ट में लेकर आते हैं। हालांकि इस बार दिसंबर के लास्ट में ये वीडियो नहीं आ पाया, थोड़ा सा लेट हो गए, लेकिन फ्रेंड्स कोई बात नहीं। इस वीडियो में आपको जितनी भी वैकेंसीज के बारे में बताने वाला हूं सभी के लिए फिलहाल ऑनलाइन फॉर्म Apply किए जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स फाइनली आपको डिटेल के साथ बताता हूं top five upcoming government job vacancies जिनके लिए ऑनलाइन फॉर्म January मंथ में ही Apply किए जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप इनमें से किसी भी वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे यार फॉर्म जरूर Apply करिएगा। सभी वैकेंसीज ऑल इंडिया की वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों ही कैटेगरी कैंडिडेट के लिए एकदम बेस्ट वैकेंसीज है। वैसे फ्रेंड्स इन पांच वैकेंसीज के अलावा तीन चार और वैकेंसीज के लिए फॉर्म Apply किए जा रही है, लेकिन ये वाली पांच वैकेंसीज मुझे सबसे ज्यादा यूनिक लगी और अपने आप में कुछ अलग है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। तो चलिए मैं आपको वैकेंसीज के साथ साथ उनकी यूनिकनेस के बारे में बताता रहूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स डिटेल से एक एक वैकेंसी के बारे में डिस्कस करते हैं और उसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, साथ ही इसकी फॉर्म की डेट कब है, साथ ही उसका एग्जाम वगैरह कब हो रहा है, पूरी डिस्कस मैं आपके साथ करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, जिन लोगों को नहीं पता फ्रेंड्स ट्वेल्थ ऑफ जनवरी शाम पांच बजे यानी कि इस ट्यूसडे को हम एक सुपरफास्ट मैराथन कर रहे हैं, जिसमें हम वो सभी मोस्ट इंपोर्टेंट हाई रेटेड और टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स जो होते हैं ना हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं जिनसे क्वेश्चन, उनको एक ही मैराथन वीडियो में कवर करने वाले हैं। एकदम जबरदस्त वीडियो रहने वाला है, तो याद रखिएगा सुपरफास्ट मैराथन वीडियो आ रही है ट्वेल्थ ऑफ जनवरी शाम पांच बजे यानी कि इसी ट्यूसडे को, तो अटेंड करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, हर एक एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है। बात करते हैं वैकेंसी नंबर फिफ्थ के बारे में, जो कि है Indian air force group X and Y recruitment 2021, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म 22 जनवरी 2021 से स्टार्ट हो रहे हैं। साथ ही फॉर्म की जो लास्ट डेट रहेगी वो सेवेंथ ऑफ फरवरी 2021 रहने वाली है। इसकी एग्जाम डेट भी अनाउंस हो रखी है। एग्जाम जो आपका होने वाला है वो एटीन अप्रैल से लेकर ट्वेंटी अप्रैल 2021 के बीच में होने वाला है। बात कर लेते हैं फॉर्म फीस के बारे में, तो हर एक कैटेगरी के लिए जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी कैटेगरी के लिए टू फिफ्टी रुपी फॉर्म फीस यहां पर रखी हुई है। सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एज लिमिट के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका जन्म, ध्यान से सुनिएगा, सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2001 से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर 2004 के बीच में हुआ है तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं, आप एलिजिबल है। बात कर लेते हैं आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। अब इसमें हमारे दो ट्रेड है, एक हमारा ग्रुप एक्स है, एक हमारा ग्रुप वाई है। जो ग्रुप वाई ट्रेड है वो आपका नॉन टेक्निकल ट्रेड होता है, यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ पास की हो किसी भी सब्जेक्ट से 50% मार्क्स के साथ तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है वाई ग्रुप के लिए, और इंग्लिश में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप एक्स ग्रुप के लिए फॉर्म Apply करना चाहते हैं तो ये हमारा टेक्निकल ट्रेड होता है, इसमें अगर आपने ट्वेल्थ पास की हो, फिजिक्स मैथ्स होना कंपलसरी है, साथ ही फिजिक्स मैथ और इंग्लिश को मिलाकर आपके टोटल मार्क्स 50% होने चाहिए तो आप Apply कर सकते हैं। इसी के साथ साथ या फिर आपने पॉलिटेक्निक वगैरह की हो थ्री ईयर का, आप एक्स ग्रुप के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं, या फिर वाई ग्रुप के लिए आपने टू ईयर का कोई वोकेशनल कोर्स किया हो तो आप उसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये आपके पास अपॉर्चुनिटी होती है। दोनों ही ट्रेड्स के लिए proper exam, physical test, medical test होता है। तो इसके एग्जाम वगैरह के सिलेबस की डिटेल लेने के लिए आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा। नोटिफिकेशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अगर आप चाहते हो तो मैं इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो भी लेकर आ जाऊंगा। इतना कहना चाहूंगा, जिन लोगों ने ट्वेल्थ पास कर लिया उनके लिए इससे बेस्ट कोई अपॉर्चुनिटी आ ही नहीं सकती। तो फ्रेंड्स इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से मत जाने दीजिएगा, ताबड़तोड़ प्रिपरेशन में लग जाइए। इस बार आपको इंडियन एयरफोर्स में सिलेक्शन लेकर रहना है। वैकेंसी नंबर फोर्थ है ECGC PO रिक्रूटमेंट 2021। ECGC का मतलब है export credit guarantee corporation of India, जिसके अंदर पीओ यानी कि प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर वैकेंसीज निकली हुई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहां पर 59 निकली हुई है। लेकिन फ्रेंड्स इस वैकेंसी में जो बाकी बैंक पीओ की वैकेंसीज निकलती हैं किसी भी बैंक की, उसके कंपैरिजन में यहां पर कंपटीशन काफी कम रहने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है पीओ की पोस्ट के ऊपर सिलेक्शन लेने के लिए तो इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से मत जाने दीजिएगा। इस वैकेंसी के लिए जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 है और जो आपका इसमें एग्जाम होने वाला है वो सेवनटीन्थ ऑफ मार्च 2021 में होने वाला है। बात कर लेते हैं फॉर्म फीस के बारे में। जनरल ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए 700 फॉर्म फीस चार्ज किए गए हैं। एसटी एससी कैटेगरी वालों के लिए केवल 125 फॉर्म फीस चार्ज किए गए हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए एज लिमिट इसमें 21 टू 30 ईयर मांगी गई है। एज जो आपकी कैलकुलेट होगी वो फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 से होने वाली है। ओबीसी एसटी एससी को अपनी कास्ट का इसमें प्रॉपर रिजर्वेशन देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास की हो, कोई भी से मतलब कोई भी, यानी कि बीए, बीसीए, बीबीए, बीएससी कुछ भी किया हो तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यार ग्रेट ग्रैंड अपॉर्चुनिटी मेरे हिसाब से तो आपके लिए रहने वाली है, क्योंकि बाकी पीओ की वैकेंसीज के कंपैरिजन में यहां पर कंपटीशन काफी कम रहेगा। काफी सारे लोग डिपार्टमेंट के बारे में ही नहीं जानते, तो आपको एक बार ट्राई जरूर करना चाहिए यार। नंबर थर्ड पर आती है इंडियन कोस्ट गार्ड यांत्रिकी रिक्रूटमेंट 2021। इसके अंदर हमारी तीन पोस्ट के ऊपर वैकेंसीज निकली हुई है। एक हमारी जीडी यानी कि जनरल ड्यूटी की है, एक डीबी डोमेस्टिक ब्रांच की है, एक हमारी यांत्रिकी की पोस्ट है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी इसके अंदर 358 है, तीनों ही पोस्ट को कंबाइंड करके। बात कर लेते हैं फॉर्म की लास्ट डेट के बारे में, जो कि है हमारी नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी 2021। तो जल्दी फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। साथ ही जो आपका एग्जाम होगा वो मार्च 2021 में ही होगा। फॉर्म फीस के बारे में बात करें, जनरल ओबीसी के लिए 250 रखी गई है, एसटी एससी कैटेगरी वालों के लिए यहां पर कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो तीनों ही पोस्ट के लिए एज लिमिट 18 टू 22 ईयर मांगी गई है। साथ ही अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें पोस्ट वाइज, जो हमारी डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच की पोस्ट है उसके लिए केवल टेंथ पास मांगा गया। साथ ही जीडी जनरल ड्यूटी के लिए आपने ट्वेल्थ पास किया हो, फिजिक्स या फिर मैथ्स आपके पास होना चाहिए ट्वेल्थ में।
तीसरी पोस्ट जो हमारी यांत्रिकी है, उसमें टेंथ के साथ आपने कोई थ्री ईयर का डिप्लोमा किया हो, टेक्निकल डिप्लोमा यानी कि पॉलिटेक्निक वगैरह आपने टेंथ के साथ किया हो, जिसमें आपने इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मैकेनिकल से हो या फिर टेलीकम्युनिकेशन से तो हो, तो आप इन पोस्ट के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं। बाकी एग्जाम वगैरह आपके सब होंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे, आप देख लीजिएगा सिलेबस एग्जाम कब कब होने वाले हैं, किस तरीके से आपका एग्जाम पैटर्न वगैरह रहने वाला है। तो अच्छी पोस्ट है यार, जो लोग वैकेंसी का वेट कर रहे थे, गवर्नमेंट जॉब जल्दी लेना चाहते हैं और एलिजिबल है इन पोस्ट के लिए और इंटरेस्टेड है यार, आप ट्राई कर सकते हो। ट्राई करने में कोई भी बुराई नहीं है, अच्छी वैकेंसी है इंडियन कोस्ट गार्ड के अंदर। बात करते हैं वैकेंसी नंबर सेकंड के बारे में। इस वैकेंसी के बारे में यार थोड़ा सा सीरियसली सोचिएगा, क्योंकि वीडियो आपको ऑलरेडी काफी सारी प्रोवाइड कर ही चुका हूं। काफी सारे लोग इसी कंफ्यूजन में है कि फॉर्म Apply करें या फिर ना करें। पहले वैकेंसी के बारे में सुन लीजिए। वैकेंसी हमारी IB ACIO रिक्रूटमेंट 2020 यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के अंदर असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर की पोस्ट के ऊपर वैकेंसीज निकली हुई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी हमारी 2000 है और फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो नाइन्थ ऑफ जनवरी 2021 ही है, यानी कि आपके पास केवल एक ही दिन है फॉर्म Apply करने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, वैकेंसी एकदम जबरदस्त है, इससे बेस्ट पोस्ट और इससे तगड़ी पोस्ट आपको कहीं पर मिल ही नहीं सकती। काफी सारे लोग सोच रहे हैं कि यार सिलेक्शन होना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, एग्जाम भी टफ लेवल का होता है, फिर डिस्क्रिप्टिव भी होता है और इंटरव्यू भी होता है। फ्रेंड्स कुछ भी नहीं है, अगर आप जबरदस्त मेहनत कर रहे हो ना तो प्री एग्जाम आप ऐसे निकालोगे और डिस्क्रिप्टिव तो कुछ होता ही नहीं, अगर आपने एक दो दिन लगातार प्रैक्टिस कर दी तो वो भी ऐसे निकल जाएगा। इंटरव्यू अपना पर्सनल टाइप का ही इंटरव्यू होता है, बहुत आसानी से निकाल लोगे। बड़ी तगड़ी पोस्ट है यार, आईबी के अंदर एसीआईओ ऑफिसर की पोस्ट आपको मिल रही है तो कोई छोटी बात थोड़ी ही ना है। लोग एसएससी सीजीएल के चार चार एग्जाम निकाल के आईबी के अंदर जाते हैं इससे छोटी पोस्ट के ऊपर, तो उससे तो ये बेस्ट ऑप्शन ही है। तो फ्रेंड्स नाइन्थ ऑफ जनवरी इस वैकेंसी की लास्ट डेट है। काफी सारी वीडियो ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूं, स्ट्रेटजी की वीडियो, बेस्ट बुक के ऊपर वीडियो, कंप्लीट डिटेल इस वैकेंसी की आपको दे चुका हूं, सैलरी, पोस्टिंग पोस्टिंग वगैरह कहां पर होगी, जो प्रोफाइल क्या हो, क्या होगी, हर एक वीडियो आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, वहां पर भी मैंने सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं। बस लास्ट में यही कहना चाहूंगा कि यार मेल और फीमेल दोनों ही कैटेगरी के लिए एकदम बेस्ट वैकेंसी होती है। एज लिमिट अट्ठारह सत्ताईस साल मांगी गई है और अगर आपने कोई भी बैचलर डिग्री पास किया तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हो। तो सोचिएगा सीरियसली एक दो घंटा बैठ के कि मैं इस वैकेंसी को निकाल सकता हूं या फिर नहीं। फ्रेंड्स नंबर फर्स्ट पर मैं आपको दो डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें से फर्स्ट वैकेंसी है हमारी HSSC police constable रिक्रूटमेंट 2020 यानी कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जिसके अंदर पुलिस कांस्टेबल की लगभग सात हजार दो सौ अट्ठानवे वैकेंसीज निकली हुई हैं। इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो टेंथ ऑफ फरवरी 2021 है। वैसे तो आपके पास एक महीना फॉर्म Apply करने के लिए। अब काफी सारे लोग अदर स्टेट के कैंडिडेट मुझसे ये पूछ रहे हैं कि भैया हम हरियाणा पुलिस के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं, कुछ लोग मध्य प्रदेश के पूछ रहे हैं, यूपी वाले भी काफी कैंडिडेट पूछ रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपकी एक गलतफहमी दूर कर देता हूं कि भले ही वैकेंसी हरियाणा के अंदर है, लेकिन अदर स्टेट के कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं। चाहे आप यूपी से बिलोंग करते हो, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तराखंड, कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हो तो आप हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हो। अदर स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस वैकेंसी के अंदर।
तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। जो आपकी इसमें एज लिमिट रखी गई है वो 18 टू 25 ईयर है जनरल कैटेगरी वालों के लिए। साथ ही अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं। फॉर्म फीस का कोई ज्यादा इशू नहीं है। जनरल कैटेगरी और अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए केवल हंड्रेड रुपए रखी गई है और बाकी जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए फॉर्म फीस हंड्रेड से कम ही है। तो फ्रेंड्स पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी यार बढ़िया लेवल की वैकेंसी है। जो डिफेंस ज्वाइन करना चाहते हैं उनको ये चांस बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट हो और काफी टाइम से आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, आपको जॉब नहीं मिल रही है, तो आप यार इस वैकेंसी के लिए ट्राई कर सकते हैं। अदर स्टेट की वैकेंसी है तो हमारा ऑल इंडिया ही हमारा है, तो इसमें यार कोई आपको ऐसा सोचना नहीं चाहिए कि यार अदर स्टेट में जाना पड़ेगा। तो अच्छी वैकेंसी है। एक वैकेंसी हमारी ये हो गई। दूसरी वैकेंसी हमारी है राजस्थान फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्टर रिक्रूटमेंट 2021। इस वैकेंसी के बारे में आपको शायद पहले ही बता चुका हूं, काफी टाइम पहले दिसंबर में ये वैकेंसी निकली थी। दोनों ही पोस्ट को कंबाइन करके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 1128 यहां पर रखी हुई है। इस वैकेंसी के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म की लास्ट डेट है वो ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 2021 है, तो डेट याद रख लीजिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं फॉर्म जरूर Apply करिएगा। इस वैकेंसी के लिए भी अदर स्टेट के कैंडिडेट फॉर्म Apply कर सकते हैं। भले ही वैकेंसी राजस्थान की है, लेकिन हरियाणा, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार, मध्य प्रदेश, अदर स्टेट के कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। फ्रेंड्स बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। देखिए जो आपकी फॉरेस्ट गार्ड की पोस्ट है उसमें अगर आपने टेंथ पास किया है तो आप फॉरेस्ट गार्ड की पोस्ट के लिए फॉर्म Apply कर सकते हैं। साथ ही जो फॉरेस्टर की पोस्ट है वो थोड़ी हाई लेवल की पोस्ट है, अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है तो आप फॉरेस्टर वाली पोस्ट के लिए भी फॉर्म Apply कर सकते हैं। एज लिमिट में इसमें काफी ज्यादा छूट मिल जाती है, एटीन टू फोर्टी ईयर के आसपास इसमें एज लिमिट मांगी गई है और जो आपकी एज कैलकुलेट होगी वो as on first of January two thousand twenty one तक होने वाली है। तो फ्रेंड्स यार जबरदस्त वैकेंसी है, फॉरेस्टर फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी काफी अच्छी वैकेंसी होती है। जो लोग इंटरेस्टेड है फॉर्म जरूर Apply करिएगा, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी यार बार बार तो डेफिनेटली नहीं आती। तो फ्रेंड्स ये हो गई हमारी, वैसे तो टोटल फाइव वैकेंसी मैंने टाइटल में लिखा हुआ है, लेकिन छह वैकेंसी मैंने आपको बता दी, इनमें से कुछ के बारे में आपको पता ही होगा और बाकी और भी वैकेंसीज के लिए फॉर्म Apply किए जा रहे हैं, जैसे कि काफी बड़े लेवल की एसएससी सीजीएल के लिए फॉर्म Apply किए जा रहे हैं। साथ ही मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है चार हजार की। साथ ही हमारी यूपीएससी एनडीए के लिए ऑनलाइन फॉर्म Apply किए जा रहे हैं और हमारी यूपीपीसीएल जूनियर इंजीनियर के लिए भी तो फॉर्म Apply किए जा रहे हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको केवल टॉप फाइव वैकेंसीज के बारे में बताया, जो वैकेंसीज अपने आप में यूनिक है, सबसे बेस्ट वैकेंसीज है, मोस्ट डिजायरेबल वैकेंसी है और कुछ वैकेंसी ऐसी भी है जिनमें कंपटीशन काफी कम रहता है, इस वजह से ये पांच वैकेंसीज यूनिक हो जाती है। तो अगर आप इंटरेस्टेड होंगे किसी भी वैकेंसीज के लिए आप फॉर्म Apply जरूर करिएगा, क्योंकि अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती। वैसे ही आपको पता है गवर्नमेंट जॉब मिलना आजकल कितना मुश्किल हो रहा है, तो यार मेहनत करते रहिए, जबरदस्त मेहनत पे लगे रहिए। एक भी दिन ये मत सोचिएगा कि यार आज पढ़ाई को मन नहीं कर रहा, आज नहीं करता, कल देख लूंगा। डेली पढ़िए और जबरदस्त तरीके से पढ़िए, फिर देखते हैं कि यार आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता, आपके सपने कैसे पूरे नहीं होते। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई हो यार लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।